हिमाचा परदेश में बढ़ते नशे के खिलाब सुख्ष सरकार में सक्त कदम उठाने का निर्ने लिया है विधान सभा में नशे के सवाल पर मुख्या मंतरे सुख्विंदर सिंग सुख्षू ने कड़े शब्दों में कहा कि नशा तसकरों के खिलाब सक्त कारवाई की जाएगी और जो तसकर पकड़ जाएंगे उनकी संपती तक सरकार जब्त करेगी नशे को लेकर पुलिस वा आपकारी एवं कराधान विभाग की कारे परनाली पर भी सवाल उठाए गए मुक्यमंतरी ने कहा कि बॉर्डर एरिया में लंबे वक्त से डटे पुलिस अधिकारियों और आपकारी एवं कराधान के अफसरों के तबादले किये जाएंगे ताकि नशे के खिलाब मुहीम को तेज किया जा सके परदेश में जो नशे के सोधागर हैं जो नशा बेचते हैं और जो नशे के कारोबार में लगे हैं इस अंदर में हमारी सरकार बड़ी कंभीरता से विचार कर रही है इस बारे में विवाग ने हमें कुछ प्रस्तिती भी दी है, जल्दी ही हम इस मामले में एक सगत कानून लाने जा रहे हैं, जो संपत्ती नशा बेच कर बनाएगी होगी, उसके खिलाफ हम कड़ा एक्षन लेंगे, क्योंकि हम अपने युवा साथियों को नशे के अंधेरे में देकेल नहीं सकते, और जो नशे बेचने वाले हैं, उनके लिए और सगत कारवाई के लिए हमें कानून लाने जा रहे हैं. जो पुलिस के कुछ अधिकारी जो लंबे समय से बॉर्डर एरिया में हैं या एक्साइज वाले अधिकारी कुछ बॉर्डर एरिया में हैं, वो रूटेट किये जाएंगे. ताकि कोई ऐसी इस्तिती पैदा नहों कि वो एक जगा जमे और जिसके कानून वा किसी कानबन से कोई वरष्टाचार फैर रहा हुआ हूँ. नशे के मामले में ग्रेह मंतरी से बात हुई थी और उन्होंने बोला कि हम इसमें आपका पूरा सेभूग देंगे. तीन मुद्दों पर पंजाब के मुख्यमंतरी से बात हुई है. एक वाटेसस के मुद्दे को लेकर बात हुई है. उन्हें मैंने बताया कि ये किसी पानी पर नहीं लग रहा है. इससे पंजाब का कोई हैड्रो प्रेडिट हमाचल में नहीं है. लेकिन बीवी एमबी का जो तूरिजम से बात की है. तीनों मुद्दों पर हमारी का बड़ी अच्छी चर्चा हुई. और पंजाब के मुख्यमंतरी मान साव ने हमें वरुसत लाया है कि हम जो भी संबाद के दौरा सभी समस्याओं का हल निकालेंगे और हमारी चीफ सेक्टरी की एक टीम उनके पास ज जाएगी और जो समस्याओं है या जो मसले हैं उनको संबाद के दौरा हल किया जाएगी.